दोस्तों, हम Mind Banker आपका स्वागत करते हैं हमारे daily current affairs शो में। आज है तीन तारीख और आज हम लेके आए हैं आज के न्यूज़पेपर से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ एनालिसिस और उसके साथ साथ उसके रिलेटेड क्वेश्चन आंसर। तो शुरू करते हैं आज का शो। शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें और उसे शेयर भी करें ताकि हमारी हम ज़्यादा लोगों तक पहुँच सकें। तो चलिए आज शुरू करते हैं पहला सेक्शन अपना कि जो कि है न्यूज़ एनालिसिस, जो आज के इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जो कि आज के अखबारों जैसे the hindu इस से लिया गया है, उसका न्यूज़ करते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला जो टॉपिक है, जो पहला न्यूज़ है वो लिया गया है कि चाइना ने डिफेंस सिस्टम शुरू किया है, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है भारत और चाइना के बीच में, उसमें शुरू किया है। चाइना को फिर से अभी देखी गई है, देखिए चाइना तो मानता ही नहीं है यार, इसने आ, कोरोना फैला दिया, इसने इतने सारे वायरसेस दिए, उसके बाद भी इनको चैन नहीं है। तो फिर से इन्होंने एक्टिविटी शुरू की है जो भारत और चाइना का जो बॉर्डर है, जिसे एलएसी बोला जाता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, उसके आसपास। तो इसी के बारे में न्यूज़ है। ये न्यूज़ इसलिए आया है कि देखिए इसमें जो चीन का जो पीपल्स पीपल्स लिबरेशन आर्मी है, पीएलए, पीपल्स लिबरेशन आर्मी है, जो पीए है, वो लाइन ऑफ जो कंट्रोल है, एक्चुअल लाइन ऑफ कंट्रोल जो डिस्प्यूटेड एरिया है, वेस्टर्न सेक्टर जो ये है, यहाँ पे उन्होंने फिर से अपनी आर्मी की एक्टिविटी शुरू कर दी है। जो फिर से जो गलवान वैली का जो झड़प हुआ था, जिसमें बहुत सारे भारत के जवान भी शहीद हुए थे, उसके बाद से फिर से यहाँ पे ये शुरू कर दिया है। इसी के लिए ये न्यूज़ आई है। इसमें बोला गया है कि अभी जो कुछ सैटेलाइट की तस्वीरें आई हैं, सैटेलाइट के द्वारा जो तस्वीरें आई हैं, उसके अनुसार कुछ अज्ञात स्थान पे, जो अज्ञात स्थान पे कुछ मिलिट्री अभ्यास शुरू किया है, जिसमें तीनों सेना के जो तीनों स्वरूप हैं वो शामिल हुए हैं, जैसे एयरफोर्स और जो थल सेना है वो भी शामिल हुई है। टेन पीएलए आर्मी का यूनिट्स है जो वेस्टर्न कमांड के अंतर्गत आते हैं, उन्होंने इन सब चीज़ों में शेयर की है। ठीक है, तो भारत ने इसके लिए वार्निंग जारी किया है और देखा है कि वहाँ पे कुछ ना हो ऐसा। देखिए एयर एयर डिफेंस सिस्टम का ये फिगर है, ये एयर डिफेंस सिस्टम भी उन्होंने अपने क्षेत्र में लगाया है, जो ये इसलिए लगाया जाता है कि अगर दूसरी तरफ से कोई मिसाइल आक्रमण हो और तो वो मिसाइल आक्रमण को व्यर्थ करने के लिए डिफेंस सिस्टम लगाया जाता है। देखिए ये कुछ सैटेलाइट की तस्वीरें हैं, आप यहाँ देख सकते हैं उनके एयरफोर्स के फाइटर प्लेन्स है, यहाँ पे उनका जो कुछ बनाया गया है, यहाँ पे आर्मी का ये है, देखिए ये ट्रुप्स, ये देखिए ये एरिया जो है, यहाँ पे आर्मी के जो जवान है उनका कुछ बना हुआ है, बंकर्स वगैरह या उनका ये देखिए कुछ छः अप्रैल का ये सैटेलाइट तस्वीर है। यहाँ पे देखिएगा ये एरिया बिल्कुल खाली है, यहाँ पे कुछ नहीं है, बस एक एयर स्ट्रिप्स है और यहाँ पे कुछ है। और देखिए इक्कीस मई का जो सैटेलाइट तस्वीर आया है उसमें यहाँ पे पूरा का पूरा क्रिएशन कर दिया है उन्होंने, पूरा यहाँ पे बना दिया है, यहाँ पे एक नया एयर स्ट्रिप बना दिया है जो कि फाइटर प्लेट्स या उनके लैंडिंग के लिए और उसके लिए है। तो इस तरह से इस न्यूज़ के कारण अभी भारत की तरफ से वार्निंग जारी किया गया है और जवानों को सचेत किया गया है कि आप इसके लिए तैयार रहें। देखिए, जून 2020 में जो गलवान घाटी में हुआ था, उसके बाद से बहुत ही अभी जो हमारे बीच में इंडिया चाइना के बीच का जो संबंध है वो बहुत प्रॉब्लमेटिक चल रहा है। पहले से ही रहा है, हमेशा से रहा है। 1975 से लेके अभी तक जो भी हुआ है ये सब प्रॉब्लम्स चल रही हैं और ये सॉल्व सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। देखिए, ये सब जो डिस्प्यूटेड एरिया है, डिस्प्यूटेड बॉर्डर जो बोलते हैं इंडिया चाइना का, वो है ये। देखिए, ये एरिया जो वेस्टर्न साइड का है, सिक्किम चाइना का एरिया, इस इसके बारे में डिस्प्यूट है। आ, फिर से लद्दाख रेंज में जो है यहाँ पर डिस्प्यूट है। जो अरुणाचल प्रदेश का एरिया है, इसको कुछ भाग बोलता है चाइना कि ये हमारा है, <coughs> तो इस पर भी डिस्प्यूटेड है। और ये जो ट्राई जंक्शन है इंडिया चाइना और भारत का जो तीनों का बॉर्डर यहाँ पे मिलता है, ये एरिया भी डिस्प्यूटेड है। तो इस तरह से जो देखिए ये पूरा का पूरा एरिया डिस्प्यूटेड है भारत और चाइना के बीच में। तो इसके देखिए 4050 किलोमीटर जो चाइना का बॉर्डर है वो भारत से मिलता है, भारत जो शेयर करता है, और इसमें से 3290 किलोमीटर डिस्प्यूटेड एरिया में आता है। देखिए कितना बड़ा एरिया है जो डिस्प्यूटेड एरिया में भारत और चीन से, इसलिए इसके बारे में जो ये न्यूज़ है बहुत इंपॉर्टेंट है। और भारत की इंडियन आर्मी ने भी अभी यहाँ पे अपना वार्निंग जारी किया है और उन्होंने देखा देख रहे हैं कि आ, को जो भी अगर उसकी तरफ से कुछ आ, जो भी अटैक्स या जो भी होने की संभावना है उसका जवाब देने के लिए इंडियन आर्मी ने भी अपना जो भी आ, वो है वो स्टार्ट कर दिया है वहाँ पे। चलिए दूसरा न्यूज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट द्वारा कहा गया है कि जो सेडिटेशन है, जो राजद्रोह है, राजद्रोह के बारे में फिर से बात करने का समय आ गया है कि नहीं यार राजद्रोह क्या है और इसके बारे में क्या। तो जानते हैं न्यूज़ क्यों आया, ये इंपॉर्टेंट है। तो जानते हैं क्यों ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि राजद्रोह की परिभाषा को फिर से परिभाषित करने की ज़रूरत है। अभी आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश सरकार ने दो न्यूज़ चैनल्स को जो तेलुगु भाषा में है उनको इसलिए उस पर राजद्रोह का कार्रवाई किया कि वो सरकार को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे कि वो कोविड नाइन्टीन का जो ट्रीटमेंट है या कोविड नाइन्टीन की जो सही न्यूज़ है वो बाहर नहीं आने दे रहे, इसके लिए इन दो चैनलों पे कार्रवाई की गई है। तो वो दो चैनल जो है सुप्रीम कोर्ट के पास गए, उन्होंने बोला कि देखिए हमारे ऊपर एक कार्रवाई की गई जबकि ये गलत है। तो देखिए उन्होंने इसी के बारे में बोला कि दो दो चैनल है उन पर बोला है कि भाई आप जो आंध्र सरकार है कि आप गलत बात बोल रहे हैं तो आप पर राजद्रोह का चला जाए, जबकि ऐसा नहीं है। अनुच्छेद 19 में ये बताया गया है कि अपने विचारों, मतों, विश्वासों और मौखिक रूप से लेखन, मुद्रण, चित्र या अन्य तरह स्वतंत्र रूप से व्यक्त करने की स्वतंत्रता की गारंटी देता है। जो अनुच्छेद 19 है, जब तक कि ये सारी चीज़ें किसी वायोलेंस को ना भड़काएं, मतलब वायोलेंस को ना भड़काएं, तब तक आप इसके लिए स्वतंत्र हैं कि आप अपने व्यूज़ को, अपने ओपिनियन को चित्र द्वारा या बातों से या लेखन से आप समझ बता सकते हैं, देश के सामने रख सकते हैं। तो इसी से इसी से ये चैनल्स को ये स्वतंत्रता मिली है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि नहीं, आप ऐसा नहीं रोक सकते हैं आप चैनल्स को कि वो आपके बारे में, आपकी जो कार्य कार्यविधि है कोविड नाइन्टीन के लिए, उसके बारे में ये कुछ छापने या बताने से नहीं रोक सकते हैं। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि अगर कोई भी आ, कोई मेडिकल हेल्प मांगता है या फिर ये बताता है कि सरकार कोई दिखाता है वीडियोस कि देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट कोविड नाइन्टीन की या किसी भी चीज़ के लिए अक्षम है, तो आप उसको गिरफ्तारी या क्या क्या प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष धमकी नहीं दे सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट का ये है, देखिए ये दो न्यूज़ चैनल है, टीवी न्यूज़ फाइव और एबीएन फाइव। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि अनुच्छेद 19 के अनुसार <coughs> स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, तो आप क्यों रोक सकते हैं। देखिए अब आगे बढ़ते हैं तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि क्यों ऐसा है कि जो इसका लॉ है, सेडिटेशन लॉ बना हुआ है भारत में, कि इसी के अंतर्गत आप किसी को राजद्रोह का मुकदमा कर सकते हैं। जबकि सरकार अभी क्या कर रही है, अगर आप उसके अगेंस्ट कुछ भी बोलेंगे तो वो सीधा बोलते हैं कि भैया आप राजद्रोही हैं, आप सरकार के अगेंस्ट कुछ नहीं बोल सकते। जबकि ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि ये बिल्कुल गलत है, आप इसको इस तरह से नहीं कर सकते जब तक कि कोई कोई भी व्यक्ति या कोई भी संस्था वायोलेंस को बढ़ावा नहीं देती है। तो देखिए सेडिशन के बारे में, राजद्रोह के बारे में बोला गया है, कैसे बताया गया है, 124 ए, एक सौ तिरपन ए और 505 आईपीसी की इंडियन पेनल कोड के अनुसार उसे बताया गया है कि punishes act prominently enmity between difference group on ground of religion, race, place of birth, resident, language, etc doing act prejudicial to the maintenance of harmony. अगर आ, मतलब मेल मिलाप या किसी वायोलेंस को बढ़ावा देता है इन सब रीजनों से, तो आप उसको राजद्रोह का मुकदमा कर सकते हैं। ये कोविड नाइन्टीन का जो मैनेजमेंट है, ग्रेवियंस है, ये सब चीज़ें इसमें नहीं आती हैं। तो आप इन दो चैनल पे कोई कार्रवाई नहीं कर सकते आप, या फिर आप किसी भी उस व्यक्ति पे कार्रवाई नहीं कर सकते जो ये ये कोई मेडिकल हेल्प मांग रहा हो या फिर कोई ये बता रहा हो कि इस ये फलना हॉस्पिटल में ये सही से इसका इलाज नहीं हो रहा या कोई ऑक्सीजन का हेल्प मांग रहा हो, तो आप उस पर कार्रवाई नहीं कर सकते हैं। तो देखिए sedition is a crime under section 124 A IPC के धारा के तहत सेडिशन एक क्राइम है। लेकिन वो कब क्राइम है? जब आप अपने अभिव्यक्ति से या अपने कार्रवाई से या आपके किसी न्यूज़ के कारण कोई वायोलेंस या देश के अखंडता और प्रभुता के बीच कोई प्रॉब्लम क्रिएट होता हो, जहाँ पे लोगों की सद्भावना को ठेस पहुंचती हो, तभी वो एक क्राइम है। पनिशमेंट क्या है सेक्शन अंडर 124 के अंतर्गत कि उसे लाइफ टाइम प्रिजन हो सकता है और फाइन भी साथ साथ ऐड हो सकता है। तो देखिए सेडिशन लॉ के बारे में है यहाँ पे दिया हुआ 124 ए पैनल कोड 1860 में ये नियम बना था। मतलब अब ब्रिटिश के टाइम का ही ये रूल है, तो सोचिए ब्रिटिश के टाइम का बहुत सारे रूल्स ऐसे हैं जो देश को मतलब आवाज़ को दबाने के लिए उसके करने के लिए बनाया गया था। तो इस लॉ में उसको ये होना चाहिए, जो बातें हम कर चुके हैं पहले वही बात यहाँ बताया गया है। तीन जजमेंट दिया गया था जो लैंडमार्क है इस सेडिशन राजद्रोह के लॉ में उन्नीस सौ बासठ में, Kedarnath Singh versus state of Bihar उन्नीस सौ बिरासी, P Pallavi versus state of Kerala उन्नीस सौ पंचानवे, Balwant Singh and A R V S state of Punjab. ये आपको याद रखने हैं, पीसीएस के एग्जाम्स में, यूपीएससी के एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, तो चलिए इस तरह से हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये पूरी से समझ गए होंगे क्या है कि आंध्र प्रदेश के बारे में ये न्यूज़ है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आप किसी को भी अभिव्यक्ति है उसके आप ये बताने से नहीं रोक सकते कि कोविड नाइन्टीन में इलाज सही से नहीं हो रहा है या कोई मेडिकल हेल्प लेने से आप नहीं रोक सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, वर्ल्ड वर्ल्ड मिल्क डे जो कि फर्स्ट ऑफ जून को मनाया जाता है। फर्स्ट ऑफ जून को मनाया जाता है वर्ल्ड वर्ल्ड मिल्क डे। ये सेलिब्रेट किया जाता है, कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है? 2001 से सेलिब्रेट किया जाता है। और ये इस बार का थीम क्या है? Sustainability in the dairy sector with the message of nutrition. ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। कब से मनाया जा रहा है ये भी याद रखना है। और किसके द्वारा मनाया जाता है? तो food and agriculture organisation of United Nations के द्वारा ये अब मनाया जाता है। ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट डाउन कर लीजिए जरूर। ये एग्जाम में इसी से इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ये क्यों मनाया जाता है? तो रिकॉग्नाइज करने के लिए इंपॉर्टेंस ऑफ मिल्क, मतलब दूध की जो महत्वपूर्ण है वो रिकॉग्नाइज करने के लिए ग्लोबल फूड माना जाता है मिल्क को, इसलिए माना जाता है। और इंडिया के लिए और भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत वर्ल्ड में नंबर वन है किसमें? तो मिल्क प्रोडक्शन में। मिल्क प्रोडक्शन में भारत नंबर वन है। देखिए यहाँ पे डेटा कुछ दिया गया है, इससे आप देख सकते हैं कि भारत वे फार अवे है और दूसरे देशों से, जो सेकंड नंबर पे यूएसए है उनका फिगर और हमारे फिगर में बहुत अंतर है। तो इस तरह से भारत नंबर वन में दूध के उत्पादन में, बट हमेशा से ऐसा था नहीं। जब भी भारत जब स्वतंत्र जब आज़ाद हुआ उस टाइम में ऐसा नहीं था। उस समय हम लोग आयात करते थे दूध और डेयरी प्रोडक्ट्स का। 1955 में देखिए ये दिया गया है कि बटर बटर जो इंपोर्ट किया जाता था वो 500 टन पर ईयर बाहर से इंपोर्ट होता था। उस समय भारत में दूध का इतना उत्पादन नहीं था। बट 1975 में भारत सेल्फ सफिशिएंट हो गया मिल्क प्रोडक्शन में, दूध के उत्पादन में सेल्फ सफिशिएंट वहाँ पे वहाँ से जो इंपोर्ट था वो बंद कर दिया गया, उसके बाद एक्सपोर्ट होने लगा। तो ये कैसे हुआ? ये रातों रात नहीं हो गया, ऐसा कुछ नहीं। इसके लिए हमारे एक बहुत ही बड़े जो दूरदर्शी थे, रेवोल्यूशनरी थे, डॉक्टर वर्गीस कुरियन, उनके द्वारा व्हाइट रेवोल्यूशन शुरू किया गया भारत में। जो शुरुआत कब हुई? 1970 में उसे शुरुआत किया गया।
और इन, इसीलिए इन्हें father of the white revolution of India बोला जाता है। तो डॉक्टर वर्गीस कुरियन का बहुत बड़ा हाथ है, जो अभी हम दूध के उत्पादन में सेल्फ डिपेंडेंट है और दुनिया के नंबर वन हैं। तो इन्होंने कैसे शुरू किया कि 1970 में एक इन्होंने शुरू किया गुजरात के गाँवों से, ठीक है, गुजरात के गाँवों से और किसानों को उन्होंने Gujarat cooperative milk marketing federation limited उन्होंने स्थापित किया और इसके थ्रू ही किसानों से दूध लेके उसका उन्होंने बढ़ावा दिया कि आपको इसके बदले में पैसे मिलेंगे, तो लोगों ने उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। उसके बाद उन्होंने अमूल ब्रांड, जो कि नंबर वन ब्रांड है मिल्क प्रोडक्ट प्रोडक्शन के बारे में अभी इंडिया में, उसका स्थापना भी इन्हीं के द्वारा किया गया था। ये देखिए, ये है हमारे वर्गीस कुरियन जी। इस तरह से देखिए जो प्रोडक्शन है कभी भी कम नहीं हुआ है, भारत का हमेशा से बढ़ता ही जा, जा रहा है। 2004 से हमने डाटा लिया है, ये ज़्यादा पुराना नहीं है। तो देखिएगा आप पर ईयर पर ईयर ये बढ़ता जा रहा है। जो शुरुआत किया था वो अभी तक कम नहीं है, तो 2023 में एक्सपेक्टेड जो है ये इस तरह से बढ़ जाएगा, ठीक है। चलिए, और उसके साथ साथ जो पर कैपिटा जो अवेलेबिलिटी है मिल्क का, वो भी हमारे यहाँ बहुत अच्छा खासा है। आप देखिए मैक्सिमम पंजाब में है, एक हज़ार पचहत्तर ग्राम पर कैपिटा मिल्क अवेलेबिलिटी है, ठीक है। ऑल इंडिया कितना है, 355 ग्राम पर डे एवरेज आपको दूध मिलता है लोगों को। तो ये बहुत अच्छा है। भारत में तो दूध की कमी नहीं है। जो नंबर वन स्टेट है मिल्क प्रोडक्शन में वो है उत्तर प्रदेश, भारत का नंबर वन, ये आपको याद रखना। राजस्थान और मध्य प्रदेश दूसरे और तीसरे नंबर पे है। अच्छा, जो ये वाइल्ड वाइट रेवोल्यूशन हुआ था, जो कि दूध क्रांति हुई थी, श्वेत क्रांति बोले आता है, उस पर एक 1976 में एक मूवी बनी थी मंथन नाम से, जिन्हें श्याम बेनेगल जी ने डायरेक्ट किया था और डॉक्टर कुरियन एंड विजय तेंदुलकर जी ने इसकी कहानी लिखी थी। इसकी सबसे खास बात क्या थी कि पाँच लाख किसानों ने इस पे दो दो रुपए डोनेट किए थे इस मूवी के प्रोडक्शन के लिए। ये बहुत खास बात थी इसके लिए, इस मूवी की। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है five lakhs farmers of Gujarat presents Manthan, ठीक है, श्याम बेनेगल के द्वारा। ये मूवी बहुत अच्छी है, आपको अगर टाइम मिले तो देखिए ज़रूर। जो लोग कुछ शुरू करना चाहते हैं, कुछ बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप शुरू करना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी मूवी है, आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। गोवा ने solar based electrification programme start किया है। गोवा जो है स्टेट, उन्होंने solar based electrification programme start किया है कि आपको जो सौर ऊर्जा है, अल्टरनेटिव एनर्जी, उसके थ्रू सारा का सारा जो इलेक्ट्रिफिकेशन है वो किया जाएगा। ये कब शुरू किया गया तो मई थर्टी को आप जानते हैं कि मई थर्टी गोवा डे के के रूप में मनाया जाता है। 1987 में गोवा की स्थापना हुई थी थर्टीएथ मई को, तो इसीलिए ये गोवा डे मनाया था। ये भी आप याद रखिए, ये भी इम्पोर्टेंट है। <clears throat> चलिए अब इसमें इसमें बताया गया है कि जो रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू है रूरल एरियाज के गोवा में इसको दिखाया दिया जाएगा। Solar PV based and the lighting system, ये सब चीज़ें जो हैं इसमें शामिल किया जाएगी। एक एग्रीमेंट साइन किया गया है coverage energy service limited and Goa energy development agency के बीच में इसके लिए। C S L is a hundred percent government और सब्सिडरी ऑफ गवर्नमेंट ओन सब्सिडरी है सी ई एस एल, ये आपको जानना जरूरी है। बाकी इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको जानना है कि गोवा ने पहली बार स्टार्ट किया है। ये गोवा का मैप है, दो ही डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे, north Goa south Goa. Borders इसके महाराष्ट्र कर्नाटका से लगते हैं। ये अरेबियन सी है, ये पूरा इनका कोस्टल एरिया है, आप देख सकते हैं। वास्को डिगामा, ये पंजिम यहाँ का कैपिटल। बहुत ही रिच स्टेट है, छोटा सा स्टेट है बट फिर भी बहुत रिच स्टेट है। उसके बारे में इंपॉर्टेंट जान लीजिए कि तकरीबन तकरीबन वहाँ का पाँच लाख रुपए per capita per year income है। तो जो देश का सबसे धनी राज्य है वो ये माना जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले न्यूज़ की तरफ। सजग वेसल को जो है, सजग वेसल उसको कमीशन किया गया है कोस्ट गार्ड में, इंडियन कोस्ट गार्ड में सजग शामिल कर लिया गया है। किसके द्वारा? तो एनएसए जो हमारे हैं Ajit Doval ji, national security adviser, उनके द्वारा कमीशन किया गया। पेट्रोल वेसल, ये ऑफशोर पेट्रोल वेसल है सजग जिसका नाम है, ये इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है। ये सब आप जानते हैं कि कोस्ट गार्ड का काम है जो हमारा समुद्री जो कोस्टेज है उसकी रक्षा करना, उसकी देखभाल करना, स्मगलिंग रोकना, और जो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस होता है उस तरह से कोस्ट गार्ड काम करते हैं। बीएसएफ बॉर्डर्स पे काम करते हैं फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस, उसी तरह से जो कोस्ट गार्ड है वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस है हमारे सी का, सी एरिया का जो भी है, तो उसी में ये शामिल किया गया है। इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़, इनका काम क्या है, तो navy, coast guard, police force और कस्टम्स, ये सब चीज़ों से इनको हेल्प करना है। चलिए और तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि <clears throat> यूनाइटेड नेशंस द्वारा, यूनाइटेड नेशंस द्वारा जो है तीन हमारे इंडियन पीस कीपर्स को सम्मानित किया गया है यूएन मेडल द्वारा। जैसा कि आप जानते हैं यूएन पीस कीपिंग जो आर्म फोर्सेस हैं, पीस कीपिंग फोर्सेस हैं, उसमें प्रत्येक जो यूनाइटेड नेशंस के सदस्य देश हैं उनको अपनी आर्मी को देना पड़ता है, शामिल करना पड़ता है। तो उसी में हमारे तीन भारतीय सैनिक जो शहीद हुए थे उनको मरणोपरांत सम्मानित किया गया है हैमर्स गोल्ड मेडल से। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस मेडल से इन्हें सम्मानित किया गया है for the sacrifice in the line of duty. ठीक है, चलिए जो तीन हमारे जो सैनिक सैनिक थे, जो हमारे शहीद जवान थे, उनका नाम है corporal Yuvraj Singh, Ivan Michael Picardo and the Moolchand Yadav. ये तीन नाम आप याद रखिए, इन्हें यूएन मेडल से सम्मानित किया गया है इस साल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इसको याद रखना है आपको। देखिए ये दिया गया है जो हीरोज ऑफ चलिए, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे हमारे आज के। अब उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आ गए होंगे। अब हम लोग अपने नेक्स्ट सेशन की तरफ बढ़ते हैं जिसमें क्वेश्चन आंसर है। आज के न्यूज़पेपर से इंपॉर्टेंट MCQs हम लेके आए हैं और उसके बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे। पहला क्वेश्चन है, which state has launched solar based electrification program for the rural household of state? तो किस राज्य ने सौर आधारित विद्युतीकरण कार्यक्रम शुरू किया? अभी अभी हमने इसके बारे में डिटेल डिस्कशन किया है। तो गोवा ने इसे शुरू किया है। सारी चीज़ें हम पहले जान चुके हैं, तो गोवा के बारे में जानते हैं। भगत सिंह भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के गवर्नर है, प्रमोद सावंत यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और जो कैपिटल है वो पणजी है। नेक्स्ट हमने स्टेट यहाँ का जो मैप है वो देख लेते हैं, गोवा, साउथ गोवा। कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पे। जो विधानसभा के 40 सीटें हैं, राज्यसभा की एक और लोकसभा की दो सीटें हैं। और देखिए टोटल जीडीपी जो है पर कैपिटा इनकम देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देश का सबसे धनी राज्य में लगभग लगभग पाँच लाख रुपए पर कैपिटा पर ईयर इसका इनकम है। मैमल्स यहाँ का जो स्टेट मैमल है वो गौर है। फ्लेम थ्रोट बुलबुल यहाँ का बर्ड है। फिश ग्रे मुलेट माना जाता है। जैस्मीन फ्लावर, फ्लावर जैस्मीन है स्टेट फ्लावर, और स्टेट फ्रूट कैजू है, जानते हैं आप। यहाँ से कैजू से वाइन भी बनाया जाता है जो कि बहुत फेमस है। ट्री जो है वो कोकोनट पाम है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय किसान उर्वरक सहकारी नाइट्रोजन उर्वरक आधारित नैनो यूरिया को बाजार में कब लॉन्च करेगा? तो इफ्को जो है, इफ्को अभी एक नया तरह का नैनो यूरिया लॉन्च कर रहा है मार्केट में, वो कब करेगा ये आपको बताना है। तो june 2021 में इसको लॉन्च किया जाएगा। ये नए तरह का यूरिया है जो लिक्विड एरिया है और ये 45 केजी नॉर्मल यूरिया के बराबर है। आधा किलो, आधा मिलीलीटर मतलब 500 मिलीलीटर नैनो यूरिया जो है वो 50 45 केजी ऑफ नॉर्मल यूरिया के अब बराबर है और इसका जो कॉस्ट है वो दो सौ चालीस रुपये मात्र आता है। तो देखिए कितना ज़्यादा सफिशियंट है, कितना अच्छा है ये। तो एक गेम चेंजर की तरह इसको मार्केट में उतारा जा रहा है। और ये जो है ये यील्ड इंक्रीज में 20% जो फार्मर्स को 20% ज़्यादा उपज प्रदान करने के लिए भी सहायक होगा। तो इफ्को का जो इफ्को जानते हैं, तीन नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को इसका स्थापना हुआ। बी एस नकाई अभी चेयरमैन है और हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Dash has announced additional benefit through ESIC and EPFO schemes for dependents of worker passing away due to COVID nineteen. तो किसने, किस मंत्रालय ने ये अभी एक योजना लागू की है जो ईएसआईसी और ईपीएफओ में जो कि नामित हैं, जो मतलब उसका इनरोल हैं वर्कर्स, उनको कोविड नाइन्टीन का स्कीम का एडिशनल बेनिफिट दिया जाएगा। तो किसके द्वारा? तो ministry of labour and employment के द्वारा ये घोषणा किया गया है। जो E S I C and E P F O schemes है उसमें इनको प्लस दिया जाएगा, तो कोविड नाइन्टीन की तरफ में उनका डेथ हुआ है। ठीक है, ये स्कीम कब से कब तक है? टू इयर्स फ्रॉम 24 मार्च 2020 से दो साल तक के लिए वैलिड है। चलिए इसमें और भी तो amount of maximum benefit has been increase from six छः लाख से सात लाख रुपए जो उसका जो अमाउंट बेनिफिट है वो आपको बढ़ा दिया गया है छः से सात लाख। तो ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है कि 24 मार्च 2020 से ये दो साल तक इफेक्टिव रहेगा, टू इयर्स तक, और इसका जो बेनिफिट है वो छः से सात लाख बढ़ा दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन सी राज्य सरकार कोविड नाइन्टीन से मरने वाले मीडिया कर्मियों के परिजनों को पाँच लाख रुपए की सहायता प्रदान करेगी? तो कौन सी राज्य सरकार ने यह घोषणा की है कि जो कोविड नाइन्टीन में जिनका डेथ हो गया है, जो कि जर्नलिस्ट या मीडिया कर्मी, उनके पाँच पाँच लाख रुपए दिया जाएगा। तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया है कि उनको फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएगा पाँच लाख रुपए का डिपेंडेंट को, जो कि कोविड नाइन्टीन में जो जर्नलिस्ट या मीडिया कर्मी जिनका डेथ हो गया। अभी आप सुन रहे हैं न्यूज़, बहुत सारे जर्नलिस्ट भी जिनका डेथ हो गया, तो उनको पाँच लाख रुपए का जो हेल्प दिया जाएगा, ये उन्होंने डिसाइड किया है। ठीक है, चलिए इसके बाद छत्तीसगढ़ में जानते हैं अनुसुईया उइके जी यहाँ की गवर्नर है, भूपेश बघेल यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, रायपुर कैपिटल है। ये छत्तीसगढ़ का पूरा मैप देखते हैं, जो बॉर्डर एरियाज है वो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश और झारखंड से इनकी और तेलंगाना से इसका बॉर्डर लगता है। रायपुर यहाँ की कैपिटल है और आंध्र प्रदेश भी है बॉर्डर एरिया में। तो आप आगे बढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें कुछ यहाँ पे देख लेते हैं। विधानसभा की इक्यानवे सीटें हैं, राज्यसभा पाँच, लोकसभा की ग्यारह सीटें हैं यहाँ पे। और कुछ यहाँ पे लिटरेसी रेट 70.01% है। देखिए 70.01 पर ऑफिसर छत्तीसगढ़ी और हिंदी। जो स्टेट मामल है वो वाइल्ड वाटर बफेलो है, स्टेट बर्ड हिल मान्या बोला जाता है, फ्लावर जो है गिगेंटिया है और सोरे रोबुस्टा यहाँ का ट्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश एक जून को ब्रिक ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी करेगा? जो एक जून को ब्रिक्स के विदेश मंत्रियों की, फॉरेन मिनिस्टर्स की जो बैठक है उसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसी न किसी एग्जाम में जरूर पूछेगा, इसलिए इसको ध्यान रखें। तो भारत ने इसकी मेजबानी की है, इंडिया ने इसकी मेजबानी की है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो किसने की है, इसको हेड किसने किया है, तो external affairs minister doctor Jaishankar, S Jaishankar ji ने।
फॉरेन मिनिस्टर्स की <coughs> देखो की है। तो और इससे पहले दो बार भारत ने इसका चेयरमैनशिप कर चुका है ब्रिक्स फॉरेन मिनिस्टर्स की बैठक की कब कब? 2012 और 2016 में। तो इसमें डिस्कस किया गया कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक सिचुएशन से कैसे पार पाया जाए और वैक्सीनेशन वगैरह कैसे किया जाए, ये इस पर डिस्कस किया गया है। तो आपको इसमें दो चीज़ें याद रखनी है, कब कब इस, इन्होंने इससे पहले चेयरमैनशिप किया दो हज़ार बारह सोलह, और किसने अभी इसका संचालन किया है, तो डॉक्टर एस जयशंकर जी, जो कि हमारे ई ए एम है, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वो देखते हैं। State government of which state has nominated higher official of state task force constituted to the monitor progress of the Udan scheme. Udan scheme को मॉनिटर करने के लिए स्टेट टास्क फोर्स कंस्टिट्यूट किया गया है, वो किस किस राज्य द्वारा किया गया है, तो पंजाब गवर्नमेंट द्वारा ये किया गया है। वो <clears throat> तो उड़ान योजना किस चीज़ के लिए है, तो फ्री कॉस्ट सैनिटरी पैड्स जो है वो प्रोवाइड करने के लिए जो नीडी वुमेन और गर्ल्स हैं उनके लिए है। और इसके लिए टास्क फोर्स टास्क फोर्स जो है वो बनाया गया है कि वो सही ढंग से काम कर रही है कि नहीं और कितना उसका अच्छे से हो रहा है कि नहीं, ये देखने के लिए। तो पंजाब का जानते हैं गवर्नर वीपी सिंह बदनौर हैं, कैप्टन अमरिंदर सिंह वहाँ के मुख्यमंत्री हैं और चंडीगढ़ वहाँ की राजधानी है। ये देखिए मैप आप देख सकते हैं, यहाँ पे हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, हरियाणा और राजस्थान से इनका इसका बॉर्डर मिलता है और इस तरफ से पाकिस्तान से इसका बॉर्डर मिलता है पंजाब का। इंपॉर्टेंट चीज़ें देख सकते हैं, ये आपका स्वर्ण गोल्डन टेम्पल है, ये बाघा बॉर्डर है। यहाँ पे देखिए भांगड़ा बहुत ही फेमस डांस है यहाँ का, ये बताया जाता है। और जलियांवाला बाग मेमोरियल आप देख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जगह है वहाँ पे। बाईस डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे है, largest city Ludhiana, Chandigarh capital, governor VP Singh Badnore, Amarinder Singh यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। 117 सीटें विधानसभा की, लोकसभा की 13 सीटें, राज्यसभा की 7 सीटें, high court Punjab and Haryana high court यहाँ पे बनाया जाता है। चलिए जीडीपी देखिए 5.75 ट्रिलियन है, per capita income 1.66.830 per year पर पर कैपिटा है। भांगड़ा गिद्धा यहाँ पे स्टेट डांस है, मैमल्स ब्लैक बग को बोला जाता है, बर्ड बाज है यहाँ पे स्टेट जो बर्ड है, फ्लावर ग्लैडियस बोला जाता है, और शीशम है वो यहाँ की स्टेट ट्री है, ये आपको याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में दुबई में एशियाई मुक्का चैंपियनशिप में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूजा रानी जी ने यहाँ पे, जो पूजा रानी है हमारी बॉक्सर, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। किस कैटेगरी में जीता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पचहत्तर किलोग्राम वुमेन्स कैटेगरी में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। कहाँ आयोजित की जा रही है? तो दुबई में किया जा रही है। ठीक है, ये इतना आपको याद रखना है।
इन्होंने प्रीवियस ईयर भी जीता था, 2019 के एडिशन में भी गोल्ड मेडल जीता था 21 केजी डिवीजन में। इसके साथ साथ जो six time world champion Mary Kom है, उन्होंने सिल्वर मेडल के साथ ये चैंपियनशिप ख़त्म किया है। तो हमारे जो महिला मुक्केबाज हैं उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया। ये देखना, ये ये पूजा रानी जी हैं। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Gram panchayat of which state has attract villagers for the Covid test with rupees five lakhs insurance policy. तो अभी आप देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग कोविड टेस्ट भी नहीं कराना चाहते हैं, वैक्सीनेशन भी लेना चाहते हैं, पता नहीं क्या बात है यार। तो इसके लिए कि, किस राज्यों ने, कुछ राज्यों ने ये शुरू किया है कि अगर आप हमारे यहाँ आएंगे और हमारे यहाँ कोविड टेस्ट करवाएंगे तो आपको पाँच लाख का इंश्योरेंस पॉलिसी दिया जाएगा। ठीक है, तो ये किस राज्य ने शुरू किया गया? तो महाराष्ट्र द्वारा बोला गया है। ये इसलिए कहा गया है कि लोग आए और कोविड टेस्ट कराए, ज़्यादा कोविड टेस्ट हो सके। इसके लिए इन्होंने ऐसा बताया कि अगर आप आते हैं और अगर कोरोना टेस्ट कराते हैं तो उनको फाइव लैक्स इंश्योरेंस पॉलिसी से दिया जाएगा। ठीक है, तो गवर्नर यहाँ के भगत सिंह कोश्यारी है, उद्धव ठाकरे जी यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, कैपिटल मुंबई है। ये देखिए महाराष्ट्र का मैप, मध्य प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका, तेलंगाना, छत्तीसगढ़ से इसका बॉर्डर्स मिलता है। ये अरेबियन सी है, ये मुंबई कैपिटल, यहाँ पे पुणे है, अमरावती, नागपुर यहाँ पे है, वर्धा, भंडारा, गुंडा, इस तरह से ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जगह है। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं यहाँ का क्या। तो छत्तीस डिस्ट्रिक्ट है, मुंबई, नागपुर, लार्जेस्ट सिटी मुंबई है। यहाँ पे विधानसभा की दो सौ अट्ठासी सीटें हैं और लेजिस्लेटिव काउंसिल की अठहत्तर सीट, अठहत्तर सीट्स है यहाँ पे, राज्यसभा की उन्नीस और लोकसभा की अड़तालीस सीटें हैं। जो मैमल है इंडियन जायंट स्क्विरल है, येलो फुटेड ग्रीन पिजन यहाँ का स्टेट बर्ड बोला जाता है, इंसेक्ट ब्लू मोरन है, फ्लावर जारुल है और मैंगो ट्री यहाँ का स्टेट ट्री है। लिटरेसी देखिए eighty two point three four percent है। अच्छा सेक्स रेशियो रेशियो भी बहुत अच्छा है, नाइन नौ सौ उनतीस बाई हंड्रेड है। चलिए पर कैपिटा करीबन जो यहाँ पे दो लाख रुपए के तकरीबन तकरीबन यहाँ की पर कैपिटा इनकम है और जो जीडीपी है twenty eight point one eight trillion है। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किस केंद्र शासित प्रदेश ने खाना खानाबदोश आबादी का सर्वेक्षण शुरू किया है? तो जो खानाबदोश आबादी है उसका सर्वेक्षण भी शुरू किया है किस राज्य द्वारा, ये बताना है आपको। तो जम्मू एंड कश्मीर द्वारा ये शुरू किया गया है सर्वे। इसका शुरुआती बजट तीन करोड़ रुपए डाला गया है कि जितने भी ट्राइबल पॉपुलेशन है उनका सर्वे किया जाए और उनका हेल्प किया जाए।
हेल्प किया जाए और, और उसको किस पे फोकस रहेगा तो education, health, livelihood convention, migration, improvement in livestock farming practices में। चलिए <clears throat> ये आप मैप देख सकते हैं, ये कश्मीर है, ये जम्मू है, ये लद्दाख एरिया हो गया। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मैथिली शिवरामन जिनका इक्यासी वर्ष के आयु में निधन हो गया, वो प्रसिद्ध कौन थी, मतलब किस क्षेत्र से रखती थी? तो वो एक पॉलिटिशियन थी, बहुत बड़ा नाम था हमारा, सीपीआई एम लीडर थी, ठीक है, तमिलनाडु से रिलेटेड थी, वो तमिलनाडु से था। उनका इक्यासी वर्ष के आयु में कोविड नाइन्टीन कॉम्प्लिकेशंस की वजह से उनका निधन हो गया। वो को फाउंडर थी All India Democratic Women's Association की, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। और कम्युनिस्ट पार्टी की लीडर थी, तो ये पॉलिटिशियन थी बहुत बड़ी और तमिलनाडु से रिलेटेड थी। ये देखिए इनका, इनके बारे में हम बात कर रहे हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Public sector banks will lend up to how much amount to individual for COVID nineteen treatment. तो सार्वजनिक बैंकों ने, जो सरकारी बैंक है, उन्होंने एक निकाला है कि कोविड नाइन्टीन जो ट्रीटमेंट है उसके लिए लोन प्रदान करेंगे। जो कैपेबल नहीं है, जिनके कोविड नाइन्टीन में बहुत सारा जो कॉम्प्लिकेशंस आ रहा है इलाज में, उसके लिए लोन प्रदान किया जाएगा। तो ये कितना अमाउंट है ये आपको बताना है। तो पाँच लाख तक का लोन दिया जाएगा इंडिविजुअल्स को, किस लिए? तो कोविड नाइन्टीन जो जो ट्रीटमेंट है उसके लिए। अगर आप ले सकते हैं कि इनको फाइनेंशियल सपोर्ट चाहिए, अगर कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए जानते हैं कि बहुत खर्च है, तो बैंक्स आपको इसके लिए लोन प्रदान करेगी जिसका मिनिमम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है और मैक्सिमम फाइव लैक्स है, जो पाँच साल में वापस करना है। Rate of interest eight point five percent per annum रहेगा। ये आपको याद रखना है कितना अमाउंट है, मिनिमम ट्वेंटी फाइव परसेंट और मैक्सिमम फाइव लैक्स, पाँच ईयर में इसको वापस करना है। एट पॉइंट फाइव परसेंट इसका इंटरेस्ट रेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य राज्य की सरकार प्रत्येक ग्राम पंचायत में कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने के लिए वॉर रूम स्थापित करेगी? तो जो कोविड नाइन्टीन का जो सेकेंड वेव है, आप जानते हैं पूरे देश में अभी फैला हुआ है, तो कौन सी राज्य सरकार प्रत्येक ग्राम पंचायत में एक वॉर रूम स्थापित करने की योजना लेके आ रही है? तो असम सरकार के द्वारा ये बोला गया है कि हम प्रत्येक पंचायत में एक वॉर रूम स्थापित करेंगे ताकि कोविड नाइन्टीन को ट्रीटमेंट हो सके, उसका देखा जा सके कहाँ पे प्रसार है और उसको रोकथाम में कार्य में लाया जाए। तो तीन सौ चार ग्राम पंचायत है जहाँ पे ये वॉर रूम स्थापित किया जाएगा। तो इसमें इंक्लूड किया गया एम पी एम एल एस को इसमें इंक्लूड किया गया है। तो आसाम के गवर्नर जगदीश मुखी जी हैं, हेमंत विश्वा शर्मा जी यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, कैपिटल दिसपुर है। ये पूरा का पूरा मैप अरुणाचल प्रदेश, भूटान, म्यांमार, मणिपुर, बांग्लादेश, ये सब इसके बॉर्डर है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देख लेते हैं। कैपिटल दिसपुर है, डिस्ट्रिक्ट तैंतीस डिस्ट्रिक्ट बोला था, लार्जेस्ट सिटी गुवाहाटी है यहाँ का, ठीक है। गवर्नर जगदीश मुखी जी हैं, हेमंता विश्वा शर्मा यहाँ के चीफ मिनिस्टर है। 126 विधानसभा की सीटें, राज्यसभा की सात, लोकसभा की चौदह सीटें हैं। और और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ज़्यादा नहीं है। लैंग्वेज असमीज है, पर कैपिटा इनकम 82,000 तकरीबन तकरीबन है और जीडीपी जो है three point two four two four lakhs crore per year है। लिटरेसी रेट 72.19 है, सेक्स रेशियो 958 है। <clears throat> डांस बिहू डांस यहाँ का स्टेट डांस है। ममल्स वन हॉर्न राइनो इसको देखिए यहाँ देख सकते हैं इसको, यहाँ का स्टेट है। Bird white winged wood duck, जो फ्लावर है राइनो रेटूसा है, ट्री मैक्रोपोस है और आसामी टी ड्रिंक है, रिवर ब्रह्मपुत्रा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में किस बैंक ने Canara HSBC OBC life insurance में हिस्सेदारी बेचने का फैसला किया है? जो Canara HSBC OBC life insurance company है उसमें किस बैंक का हिस्सेदारी है जो बोला है कि हम बेच देंगे, अब इसको हम अपने पास नहीं रखेंगे, तो कौन सा बैंक है? तो पंजाब नेशनल बैंक इसका उत्तर है। तो पंजाब नेशनल बैंक का जो स्टेक है Canara HSBC OBC life insurance company में, उसने बेचने का फैसला किया। तो कितना स्टेक है? 23% स्टेक है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में, तो वो इसको बेच देगी। तो 19 मई अठारह सौ चौरानवे को पंजाब नेशनल बैंक का फाउंडेशन हुआ। अभी एस एस मल्लिकार्जुन राव यहाँ के सीईओ हैं और हेडक्वार्टर नई दिल्ली है। जो ये HSBC Oriental Bank Commerce of Life Insurance है, ये थ्री वे ज्वाइंट वेंचर है between Canara Bank, HSBC and OBC, ठीक है। 2008 में इसकी शुरुआत की गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्मृति दिवस हर साल मई के अंतिम डैश को मनाया जाता है। तो नेशनल मेमोरियल डे जो है वो किस दिन मनाया जाता है? मई के कौन से दिन, लास्ट वाले दिन, कौन से लास्ट, तो मंडे को मनाया जाता है। जो लास्ट मंडे है उस दिन मनाया जाता है ये। ये किसकी? तो sacrifice of soldiers who died while the serving of United States arm force. इससे भारत का इसका कोई लेना देना नहीं है, ये यूएसए में मनाया जाता है, ठीक है, यूएसए। तो यूएसए में मनाया जाता है कि जो भी वहाँ के आर्म फोर्सेस में जो सर्वाइव मतलब शहीद होते हैं उनके याद में मनाया जाता है। 1970 से ये लास्ट मंडे को मनाया जाता था, उससे पहले पहले मई 30 को मनाया जाता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट को बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हर साल 31 मई को मनाए जाने वाले विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2021 का विषय क्या है, थीम क्या है इस साल वर्ल्ड टोबैको डे 2021 का? तो इस साल का थीम है कमिट टू क्विट, ठीक है। थर्टी फर्स्ट मई को मनाया जाता है वर्ल्ड टोबैको डे। कब से स्टार्ट किया गया? तो उन्नीस सौ सतासी से इसकी शुरुआत की गई।
ठीक है, और इस साल का थीम है कमिट टू क्विट। ये आपको तीन चीज़ें याद रखनी है। तो चलिए बात करते हैं, ये था हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज का। और आज के हिस्ट्री के बारे में कुछ देख लेते हैं कि आज के हिस्ट्री में क्या क्या हुआ था। तो उन्नीस सैंतालीस से गांधी जी ने बोला था कि मैं पार्टीशन में कोई भूमिका अदा नहीं करूंगा, क्योंकि ये सारा कुछ यहाँ पे जो है वो पीस के अगेंस्ट है, मतलब ये चीज़ें नहीं हो रही है। उन्नीस सौ सत्तर में इंदिरा गांधी जी ने वर्ल्ड सिविल वॉर, अब बांग्लादेश के सिविल वॉर में इंटरनेशनल हेल्प मांगी कि वहाँ पे बहुत सारे रिफ्यूजीज़ हमारे यहाँ आ जा रहे हैं और हम कैपेबल नहीं हैं कि हम उनकी हेल्प कर सकें। ठीक है, तो उसके बाद से फिर भारत भी इस युद्ध में उसको लड़ना पड़ा और फिर बांग्लादेश का उदय हुआ, जैसा कि आप जानते हैं। S L V three Rohini R D D one का लॉन्च हुआ उन्नीस सौ इक्यासी में पहली बार। स्टैचू स्टैचू बिल का पहली बार आया भारत में। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आज के लिए। तो ये था हमारा इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन बहुत हेल्प करेगा, बहुत पसंद आया होगा। अगर आप तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करें और कमेंट करके हमें बताएं कि सेशन में आपको क्या अच्छा लगा या क्या और सुधार की गुंजाइश है या क्या हम इसमें और कुछ ऐड कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले अगले दिन कुछ नए टॉपिक्स और कुछ इंपॉर्टेंट current affairs के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और अच्छे से रहिए, घर में रहिए और इम्पोर्टेंट और तैयारी अच्छे से करते रहिए। तब तक के लिए मिलते हैं और फिर अगली बार मिलते हैं। नमस्कार, थैंक यू।